केरल लव जिहाद मामले में हादिया की याचिका पर सुप्रिम कोर्ट में आज होगी सुनवाई लव जिहाद मामले में सुप्रिम कोर्ट आज सुनवाई करेगा इससे पहले इस मामले को लेकर हादिया ने सुप्रिम कोर्ट में हलफ नामा दाखिल कर कहा था कि वह मुसल्मान है और मुसल्मान के तौर पर ही अपनी जिन्दगी जीना चाहती है हादिया ने अपने हलक नामे में कहा था वह शाफीन जहां की पत्नी है जिससे शादी करने के लिए उसने इसलाम धर्म अपनाया है दरिसल पिशले साल 27 नॉंबर को चीफ जस्टिस दीपक मिश्रा, जस्टिस एम खानविलकर और जस्टिस डीवाई चंदरचूट की बेंच के समख शादिया ने कहा था कि वह आजादी के साथ पती शफीन के साथ जिन्दगी गुजारना चाहती है